हालो दोस्तो स्वागत है आपके अपने चैनल से सीख जाम कोड़ना में जैसा कि मैं आपके लिए लगातार हिंदी के सीरीज ला रहा हूं तो यह लास्ट एप्टर एक बच गया था कहावत का जो की लोक्तियां कही जाती हैं उसका मैं लास्ट वीडियो आपके लिए लेके आ जाए और 50 कल मैं इसके आदा स्रीज लेके आँगा तो चलिए बिना देर की वह सुरू करते हैं अगर आप मेरे चैनल पर अभी नए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को नीचे सस्क्राइब बटन है वो नहीं दबाया है तो सस्क्राइब बटन दबाले और साथ में बेल ससी को लेके वन लीफ और विहार ससी जिन लोगों कोई ग्याम देना है तो वो ग्रूप्स को जॉइन करना ना भूले ओके दोस्तों तो चलिए सुरू करते हैं अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जोरू किजेगा और दोस्तों में सेर करना ना भूलिएगा ताकि उ कटी और से विपत्ती का आना इसका सही धारन होगा निस्ट है निस्ट है जैसी बहे बैयार पीठ तब तैसी धी जे यानि कि समय का रूख देखकर काम करना चाहिए इसका सही अर्थ होगा जैसे वहेद बयार पीठ तब तैसी दीज़िए नेक्स है हाथ कंगन को आर्सी क्या क्या इसका सहीव धारन होगा नेक्स कोस्टन है हाथी के दात दिखाने के और खाने के और यानि कि कहना कुछ करना कुछ इस लुकुक्ति का सही अर्थ होगा नेक्स पूशंच है पाउ भर चून, पूल पर रसोई, इस कहावद का सही अर्थ होगा बड़े आदमी की हां में सबकी हां सामिल है, हाथी के पाउ में सबका पाउ का सही अर्थ होगा नेक्स क्कुस्चन है तू डाल डाल मैं पात पात इस कहावत का सही अर्थ होका इक से बढ़ कर एक चलाख होना next question है काट की हारी बार बार नहीं चड़ती यानि इस कहावत का सही अर्थ होगा छल कपट का विवहार हमेशा नहीं चलता इसका सही अर्थ होगा next question है आग लगने पर कुणा खोदना यानि की विपत्ती आ जाने पर उसका निराकरन करना इस कहावत का सही अर्थ है नेक्स्ट कोश्चन है अपने मड़े बीना स्वर्ग नहीं दिखता इस कहावत का सही अर्थ होगा स्वेम प्रयत्म करने पर ही काम बनता है इस कहावत का सही अर्थ होगा नेक्स्ट है अपना हाथ जगनात अपने हाथ से काम करना अपना हाथ जगना कहावत का सही अर्थोगा भड़ी में तोला घड़ी में मासा इस कहावत का सही अर्थोगा जरासी बात परखुस और नराज होना नेक्स्ट है गधा खेत खाए जुलाप पिटा जाए इसका हावत का सई अर्थोगा अपराद कोई करे और दंड किसी अनको मिले नेक्स्ट है घर की खान कीरी लागे बाहर का गुर मीठा इस कहावत का सही अर्थ होगा सरलता से उपलॉप्द वस्तु अच्छी ना लगे और अनवेक्ति कि अप एक छाक्रित कम स्रेश्ट वस्तु भी आकर सक्त लगती है नेक्स कोश्चन है खिस्यानी बिली खंभा नोचे इस कहावत का सही अर्थ होगा व्यर्थ जुजुलाना नेक्स कोश्चन है आग लगंते जोपड़ा जो निकले सो भाप इस कहावत का सही अर्थ होगा नुकसान होते होते जो कुछ बच जाए वो बहुत है नेक्स्ट कुश्चन है आब एल मुझे मार इसका हावत का सई अर्थोगा जान बुझकर मुसीबत में पढ़ना सब धान 22 पसेरी इसका हावत का सई अर्थोगा अच्छा बुड़ा सबको एक समान समझना नेक्स्ट है तन पर नहीं लटता पान खाए अलबता इस कहावत का सही अर्थोगा जुठा दिखावा करना नेक्स्ट है मन के हारे हार है मन के जीते जीत यानि होजसाहित होंगे तो सफलता मिलेगी और उस साह पुरुवक कार करेंगे तो सफलता मिलेगी नेक्स्ट है जैसी करनी वैसी भरनी इस कहावत का सही अर्थोगा काड के अनुसार पढ़िनाम मिलना जैसी करनी वैसी भरनी नेक्स्ट है गंगा गएं गंगा दास जमना गएं जमना दास इस कहावत का सही अर्थोगा सिधान्थीन मनुस्यप कोयला की दलाली में काले हाथ इस कहावत का सही अर्थों का बुरि संगती से बदनामी मिलती है Next question है का बड़का जब क्रिसी सुखाने इस कहवत का साय अर्थोगा काम बिगरने पर सहायता वेखत है Next है दूईधा में दोनों गए माया मिली नराम इस कहवत का साय अर्थोगा एक चीज के पीचे परकर दुसरी को भी खो देना Next है अपनी करनी पार उतरनी इसका हावत का सही अर्थ होगा कर्म का फल अवस्य मिलता है नेक्स्ट कोश्चन है हात कंगन को आरसी क्या इसका हावत का सही अर्थ होगा परत्यक्ष को परमान कियो सकता नहीं हो नेक्स्ट है चम्री जाय पर दम्री ना जाय इस कहावत का सही अर्थ मर जाए पर पैसा ना जाए नेक्ष्ट है सावन हरे न भादो सुखे इस कहावत का सही अर्थों का सदा एक समान रहना नेक्ष्ट है एक पंथ दो काज इस कहावत का सही अर्थों का एक काम से दोहड़ा लाव नेक्ष्ट है प्रभुता पाई कहीं मद नाही इस कहावत का सही अर्थोगा धन बैवो प्राप्त होने पर मनुस में घमंड आ जाता है नेक्ष्ट है अंत भले का भला यानि कि इस कहावत का सही अर्थोगा अच्छे कार का परिणाम ही अच्छा होता है नेक्स्ट है भागते भूत की लंगोटी भली इस कहावत का सही अर्थ होगा जो मिल गया वही बहुत है नेक्स्ट है घर का जोगी जोगना आन गाउं का सिध इस कहावत का सही अर्थ होगा अपने गाउं घर की अपेक्छा अन्यात्र अधिक सम्मान हाथी निकल गया दूम रह गई इस कहावत का सही अर्थ है सारा काम हो गया बस थोड़ा सा सेस रह गया नेक्ष्ट है साच को आच नहीं यानि कि सच्ची को ड़ने के हो सकता नहीं नेक्स्ट है, हाथी के दाथ खाने के और दिखाने के और, यानि कि इस कहाओत का सही अर्थोगा कपटपुर्ण बिवहार, नेक्स्ट है, पाव भर चून, पूल पर रसोई, यानि कि सिमिस साधन होने पर भी अधिक लोगों को कर लेना, नेक्स्ट है, पड़े फार सी बेचे तेल, या देखो कुदरत का खेल, यानि इस कहाओत का सही अर्थोगा विवसोगर योगता से निम नस्तर का काम करना, नेक्स्ट कोश्चन है, खोदा पहार निकली चुहिया, यानि कि अधिक पड़िश्रम कित्व लाब कम, नेक्स्ट कोश्चन है, आख का अंधा गाठ का पूड़ा, इसका हाओत का सही बीना विचारे धन खर्च करने वाला हाओत का सही अर्थोगा, नेक्स्ट आम खाने या पेड़ गिनने, इसका हाओत का सही अर्थोगा वियर्थ की बाते ना करके, केवल अपने मतलब की बात करना, नेक्स्ट है, खेती पाती बीनती और घोड़े की तंग, अपने हाथ समहा लिये, चाहे लाख लोग होए संग, इसका हाओत का सही अर्थोगा अपना काम स्वेम करो, नेक्स्ट है अंधे के हाथ बटेर लगना यानि इस कहावत का सही अर्थ हो जाएगा बिना परिश्रम के सफलता मिल जाना नेक्स्ट है दरजी की सुई कभी तास में कभी टाट में यानि कि इस कहावत का सही अर्थ होगा खाली ना होना नेक्स्ट है नई नाइन बास का अन्ना नेक्स्ट है उट को निगल लिया और दुम को हिच के यानि कि बड़ी विपत्ती को स्विकार करना और सधारन बात पर संकोच करना इस कहावत का सही अर्थ होगा नेक्स्ट है गादा खेत खाय जुलहा पीटा जाए इस कहावत का सही अर्थ होगा किसी के कर्म की सजा अन्ने को मिलना नेक्स्ट है हथेली पर सरसो नहीं जमती यानि कोई काड जटपट नहीं हो सकता तो यह थे कुछ इंपोर्टेंट लोगती हैं जो कि आपके आने वाले एक्जाम के लिए एक नजर मैंने लाया था तो जरूर एक नजर देखके जाएगा पूरा वीडियो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा नीचे लाइक बटन है लाइक जरूर कीजिएगा और शेयर भी है दोस्तों के सहाथ आप शेयर भी कर सकते हैं ओके दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा सब्सक्राइब और साथ में बेल आइकन जूर दवाएगा ताकि मेरे वीडियो का अपडेट आपको में आपको